नमस्कार, आज मैं आप सभी के साथ नशों पर विचार व्यक्त करने जा रही हूँ हम सभी मनुश्य हैं, चाहे भले ही कोई नशा करते हूँ या नहीं करते हूँ बात यह है कि हम एक मनुश्यता से जुड़े हुए हैं और जहां तक नशों की बात है, कुछ नशे रासाइनिक हो सकते हैं, पादभों से निर्मित हो सकते हैं ब्लैंट से यह सब भी प्राकृतिक के तत्व हैं, प्राकृतिक तत्व होने के कारण यह प्रकृति से आते हैं और ऐसा नहीं है कि जो नशे करते हैं वे बुरे मनुश्य होंगे या ग्रिनित भाव हो उनके बारे में और जो नहीं करते हैं उन्हें अभिमान करना चाहिए कि वे नहीं करते हैं या उच्छ हैं क्योंकि वहां पर फिर अहंकार पनपने लगेगा इगो आने लगेगी यह भी एक तरह का नशाही है और यह भी दुख देता है कहीं बार हाँ अगर कोई नशाना करते हुए भी अच्छे से रहते हैं प्रेम से रहते हैं खुशी से रहते हैं तब तो क्या कहना है इसी के साथ अगर कोई मनुश्य यह देख पाता है कि लिगलाइज्ट कानूनी तोर पर वैद नशी जो सरकारें सरकार उन्दोहरा मानने हैं अगर उन्हें लगता है कि क्योंकि मनुश्य के स्वभाव अलग-लग है पसंद अलग-लग है पसंद ना पसंद सभी के अलग-लग होती है अभी जो नशों का सेवन लेते हैं चाहे तरल पदार्त में हूँ चाहे ठोस पदार्त में solid liquid या उनकी पसंद है खुशी है क्योंकि मैंने लगता है कि जीवन पहले से बहतर है फिर तो क्या कहा जा सकता है इसी तरह से अगर ऐसा नहीं है बलकि नशी पीड़ा का कारण बने हुए हैं घर में कलेश का कारण बने हुए हैं स्वास्थिर गिर रहा है डगमगा रहा है तब फिर हमें थोड़ा विचार करने की जरूरत है डॉक्टर भी यही सुजाव देते हैं, सलाह देते हैं कि आप इन चीज़ों को वाइट करें तो स्तिती पर निर्भर करेगा सिच्टुेशन पर डिपैंड करेगा कि क्या किया जाए, क्या ना किया जाए लेकिन नशों के आधार पर किसी से घ्रिना भाव रखना नफरत रखनी, या वैर मैमने से की भावना रखना विरोध भाव रखना, पहरे से ही मन में घ्रिन्द भाव उभराना यह खुद के लिए पीडा का कारण है क्योंकि सभी मनुश्य प्रमात्मा से उपचे हैं प्रकृती से उत्पन है तह यह कहना कि यह मनुश्य अच्छे हैं क्योंकि यह नश्य का सेवन नहीं करते हैं या यह मनुश्य अच्छे नहीं हैं नशों का सेवन करते हैं, यह गलत है ठीक है, यह बात सत्य है, कुछ एक के लिए, कुछ एक के लिए नश्रों का सिवन ना करना बहुत ही, उच्छ सिती बहतर सिती मानी जाती है, यह उनका स्वभाव है, पसंद है, लेकिन दूसरी तरफ, जो नश्रों का सिवन करते हैं, उनकी पसंद है, उन्हें लगता है कि उन हिस्तियों की थोड़ी कमजोरियां हैं कहीं अहम आने लगे कि हम अच्छे हैं क्योंकि हम नशों का सेवन नहीं करते हैं वह भी पीडा का कारण है वह भी एक तरह का नशा है अहम का नशा बहुत बुरा होता है यह दुख का कारण बन सकता है व्यक्ति को कठोर बना देता है व और भी कारण हो सकते हैं तब सोचने की बात है यह भी फिर पीड़ा का कारण है दुख का कारण बनता है इससे भी जुखना मिलेगा तो समझने की जुरूरत है कि क्या करना है क्या नहीं करना है कुछ मनुश्य की पसंद कुछ और होती है कुछ की पसंद कुछ और होती है कुछ की पसंद होश होती है कुछ की पसंद मद्धोशी होती है तरह तरह के मनुशे हैं तरह तरह के मन हैं तरह तरह की बुद्धियां हैं इस दुनिया में लेकिन सहें सभी मनुशे मनुशे केटिगरी में हैं मनुष्य जोनी में है मनुष्य तन मिला है अहसानी है किसी को राक्ष्यस तन मिला है वही बात है कि कुछ तत्व अगर कोई भी तत्व रासानीक तत्व हो भले नशिला पदार्थ हो यदि वहाँ मनुष्य को हैवान बना दे राक्ष्यस बना दे और उसके मनुवरितियों को बदल दे उसके सवभाव को बदल दे दूसरों के साथ भी और अपने साथ भी जयादती करने लगे तब यह है बहुत ही दुख का दुख की बात है दुख का कारण बनने लगेगा इसे के साथ यह भी समझने की जरूरत है कि नशे मनुशे जान बूच कर तो नहीं करते हैं खुद को पीडा देना यदि उन्हें लगता है कि पीडा पहुंचती है मजबूरियां होती है कहीं बार किसी को कोई चीज पसंद नहीं आपना जीवन पसंद नहीं आता रहन सेहन पसंद नहीं आता पीडा में आकर मनुशे ऐसा करते है अदासी opposition में आकर ऐसा करते है हाँ दूसेरा रहा है यदी किसी को लगता है कि नशिलिव से पीडा पहुँच रही है सुख नहीं मिल रहा है रोज बदलाव नहीं आ रहा है कुछ सुधार नहीं हो रहा है तो एक ओर राह है बहुत अच्छा राह है, विचारों का राह, यो बाहर से तत्वर, असाइनिक तत्विया, निशीले पदार्त भीतर डाले जातें हैं, वो भीतर भी है उसे मैं निशीले पदार्त तो नहीं कौउंगी, निचुरली, कुदरती तोर पर जो पदार्त हैं वो रहें, संतुलन में रहें तो मुझे नहीं लगता है कि नशों के जरूरत पढ़ेगी क्योंकि नशों के जरूरत अभी पढ़ती है जब दुखी रिदय हो, दुखी मन हो, जब पूर्न संतुष्टी होगी, पूर्न खुशी होगी, तो फिर नशों के क्या जरूरत हो सकती है? और किसी तरह से सब तरों से द्वार बंद हो जाएं क्योंकि इंद्रिया है, नजरों नजरें भी बंद हो जाएं सब कुछ ऐसा लगे कि खत्म होने लगा है, रुकने लगा है एक और रहा है, धर्म रहा है धर्म का रहा भी एक ऐसी हिस्तिति को बताता है समाधी है वह अलग बात है लेकिन उसे भी और अलग बात है विचारों से अगर हम खुश रहने सीख जाएं विचारों से अपने विचारों को खुद के अनुसार ढालना शुरू कर दें और विचारों को खुशनुमा बनाने लगें तो होगा क्या कि खुशी भीतर से उत्पन होने लगेगी जो पदार्थों को बाहर से सेवन किया जाता है भीतर ही उत्पन होने लगें तो यह देखना खुद को पढ़ता है किसके लिए कौन सा विचार अच्छा है वही बात आ गई जैसे मैंने कहा है कुछ मनुश्यों के लिए अच्छे हैं कुछ के लिए नहीं है पसंद ना पसंद पर निर्भर करता है तो देखना होगा कि विचार जो ना खुद के लिए घातक हो ना किसी दूसरे के लिए वही बात आ गई ना खुद को अखली पहुँचाए ना किसी और के साथ ना खुद के साथ जबरदस्ती करें ना किसी और के साथ तो ये देखने के ज़रूरत है ऐसे विचार मनुश्य को खुद तटोलने होंगे खुद खोजना होगा अपने भीतर कि किन से खुशी मिल रही है और किन से पीड़ा पहुँच रही है बहले ही डिप्रेशन की बिमारी हो या अन्य मानसिक बिमारी हो बेचैनी हो तनाव हो चिंटा या फिर अन्य अशारीरिक रोग हो ये सबी पहली बात तो मन से उत्पन होते है पहले मन तक विचार उत्पन होता है उसके पात वो शरीर पर डेमेज करता है शरीर पर एसर करता है शरीर को भी डेमेज पहुँचता है तो हमें समझना है कि विचार किस तरह के हूँ तो यह देखना होगा किस तरह के विचारों से शरीर भी खुश रह रहा है और मन भी पता चल जाता है हमें जैसे मानिए सरदर्द हो रहा है किसे का तनाव के कारण चिनता के कारण और कोई थौर्ट है बीच में चल रहा है मनुष्य जाकिया कि नहीं नहीं मेरे भी तरही है ठौट चल रहा है इस विचार को इस ख्याल को मुझे बदलना है तो ख्याल को बदलने के बाद क्या होगा ख्याल को बदलते ही वो सरदर्द बंद हो जाएगा दवा की भी ज़रूर नहीं बढ़ती यह बात practically applied है मैंने खुद के साथ apply किया है तब ही मैं बता रही हूँ थोड़ी सी चीज कहीं पीड़ा हो रही है शरीर में ख्याल के कारण ख्याल चल रहे हैं पता नहीं हम थोड़ी से सोय हुए हैं ख्यालों के प्रती हम ख्यालों को देखनी रही हैं जाच नहीं रहे हैं और जब जाच नहीं लगते हैं देखने लगते हैं तो हमें पता चलेगा ओ नहीं मैं यही थौट यही विजाल ख्याल बार पार दोरा रही हूँ तो इसके कारण यह हो रहा है और पता लगा तभी तुरंट मैंने बंद कर दिया और तभी शानती बहुत अच्छा हो गया सब कुछ तो यह खुद पर निर्भर करता है ना खुद पर डिपेंड करता है तो फिर से मैं कहूंगी सभी प्रमात्मा किसी बनाए हुए जीव है यहीं कुद्रत से बने हुए पादप हैं, प्लांट्स हैं चाहे वो नशीले पदार्थ हूँ, चाहे अने पौदे हूँ चाहे रसानी तत्वों हो यह सब कुद्रती चीज़े हैं यहीं से उत्पन है हाँ कुछ की पसंद मादकता होती है कुछ की पसंद होश होता है तो तरह तरह के मनुशे हैं तरहतार की पसंद नापसंद है लेकिन किसी के आधार पर किसी को उच्छ मान लेना या किसी से नफरत करना ग्रेना भाव रखना या ठीक नहीं है इसमें हमें सुधार करना चाहिए तो जीवन देखेंगे बहुत ही प्रेम पूर्ण रिस्पूर्ण हो जाएगा खुशाल जीवन मीतेगा कहीं भी पीड़ा नहीं रहेगी तो यह हम पर निर्पर करता है न अभी देखना यह हम कितना खुद पर वर्क कर पाते हैं काम कर पाते हैं थोड़ा सा खुद पर काम करना होगा इसे जीवर में खुशाली बढ़ेगी जिन्दगी ही बदल जाएगी नजर ही बदल जाएगी नफरत हमें बहुत पीड़ा पहुँचाती है नफरत ना केवल जो हमने भाब बनाय हुए है कि कोई बुरा है अच्छा है उसके प्रती बलकि नफरत हमें खुद ही खुद के बीतर तकलीफ पहुँचाती है जैसे क्रोध पहुँचाता है तो है तो क्रोध भी एक नशार क्रोध भी पीड़ा पहुँचाता है लेकिन कुछ मनशे होते हैं आपने भी देखा होगा कि बहुत खुशाल तरह से जीना सीख जाते हैं तो यह देखना है हमें अपनी भीतर कौन सी चीज़ें हैं कौन से विचार हैं जो हमें ना किवल शनिक खुशी देते हैं कुछ टम की मॉमेंट पर बलकि दीर्ग कालिक लंबे लॉंग टम पर भी खुश रखते हैं जैसे कि कुछ चीज़ें होंगी कुछ थोड़े समय के लिए तो सवास्ते ऐसा लगेगा कि ठीक हो रहा है, मन भी ठीक हो रहा है लेकिन लंबे समय पर जहें कुछ तबाएं हूँ लॉंग टम जो उनके एफेक्ट हो जाते हैं पर बाड़ी पर पर जाते हैं क्योंकि कुछ से जबरदस्ती कर दी न जबरदस्ती तो किसी भी तरह की बुरी हो सकती है तो जबरदस्ती खुद के साथ की जाए या किसी के साथ की जाए पीड़ा का कारण ही बनती है उससे खुशी नहीं सहस्ता से हो सब कुछ नैचुरली, स्मूदली आराम से हो, धीरे धीरे, आहिस्ता आहिस्ता तो सब कुछ ठीक होने लगता है जबरदस्ती नहीं है, जबरदस्ती किसी फ़सल को कहें कि जल्दी से बढ़ जाए, ऐसा भी संभब नहीं है कोई ब्रिक्शो होटा है उस पर फलफूल आ जाएं जब अबरदस्ती बड़े बड़े हो दिखने लगी या हमारे लाब के मताबिक होने लगे जल्दी से ऐसा नहीं होता है स्मूद्ली आराम से आराम से सब चीजें होती है इसी आराम में हमें रहना है खुशी में हमें जीना है खुशी से हमें जीवनियापन करना है यह सब अमने सीखना है जीवन को जाचना है और ऐसा खुशाल बनाना है कि शायद मुशे लगता है किसी भी निर्भरता की खुद से जबर्दस्ती की ज़रूरत ही ना पड़े तो ज्यादा बहतर है यदि पढ़ रही है और मनुश्य उसी में संतुष्ट है तब भी ठीक है जैसी आपकी मर्जी सब सही है सब यहीं पर है सब परमात्मा के भीतर है बाहर नहीं है सब परमात्मा के दाइरे में है उससे कहीं बाहर नहीं है सब परमात्मा के ही मनुश्य है तो जो है जो भी संसार उत्पन है यहीं से यहीं पर जो चीजें हैं यहीं पर ली जाती हैं और यहीं पर दी जाती हैं धन्यवाद